हेलो गाइज, इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है फाइव परसेंटर ने, जो कि एक प्रॉप फर्म है जो ट्रेडर्स को फंड प्रोवाइड करती है। तो अगर आप ट्रेडर हैं और आपके पास फंड नहीं है तो आप इस फर्म को ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आप इनके प्रोग्राम चूज कर सकते हैं, या तो आप इंस्टेंट फंडिंग वाला प्रोग्राम ले सकते हैं या बूट कैंप वाला प्रोग्राम ले सकते हैं। तो आप जो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक है वहां से रजिस्टर कर सकते हैं, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। Hello guys, welcome to Forex Salary channel और ये सेकंड फोरकास्ट वीडियो में आपका स्वागत है। पहला फोरकास्ट का वीडियो जहां पर हमने फॉरेक्स करेंसी पेयर्स को एनालाइज किया था, ये दूसरा वीडियो है जहां पर हम अपने गोल्ड, btc, ऑयल्स और इंडेक्सेस को फोरकास्ट करेंगे। तो चलते हैं अपने चार्ट्स में और देखते हैं आने वाले हफ्ते में क्या-क्या मार्केट में मूवमेंट्स हम देख सकते हैं। तो सबसे पहला पेयर गाइज हमारा गोल्ड। यहाँ पर आप पिछले हफ्ते का फोरकास्ट देख सकते हैं, हम फोर आवर के चार्ट में हैं। तो यहाँ पर मार्केट थी फिफ्टीन जुलाई के आसपास, जो मैंने आपको बताया था मार्केट में यहाँ पर कंटिन्यूसली डाउन मूवमेंट में चलेंगे। हमारी जो सपोर्ट है वो वन सिक्स एट जीरो के आसपास है। उसके बाद या तो आप जंप देख सकते हैं नीचे की तरफ या इसी एरिया में कंसोलिडेशन, और यहाँ से फिर अगर सपोर्ट से हम कुछ ऊपर की तरफ रिवर्सल देख सकते हैं तो मार्केट में ऊपर की तरफ मूवमेंट मिल सकती है। तो आप देखिए कंटिन्यूसली मार्केट नीचे सेम एरिया में दो बार आपको कंसोलिडेशन और उसके बाद फिर ऊपर की तरफ मार्केट यहाँ पर गई है। अब आने वाले हफ्ते में गोल्ड में हम क्या देख सकते हैं, तो यहाँ पर आप देखिए शार्प मूवमेंट और उसके बाद ये एक अच्छा खासा जंप मिला है। गोल्ड के ऊपर एक न्यूज़ है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो बैंक रेट का डिसीजन है वो हमें ऑब्जर्व करना होगा। तो हमारे लिए ये लेवल काफ़ी इंपॉर्टेंट रह जाता है, क्या मार्केट इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक करती है या नहीं। अगर ब्रेक करे फिर रिट्रेसमेंट मिले, बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं वन सेवेंटी एट के आसपास, नहीं तो यहाँ से कुछ रिट्रेसमेंट मिलती है। अब ये कहाँ तक जाती है वो इसी एरिया दोबारा से इस लेवल को रिटेस्ट करे, न्यूज़ का कितना इंपैक्ट आता है, यूएसडी कितना स्ट्रॉन्ग जाता है वो हमें देखना होगा। तो हम बाई की अपॉर्चुनिटी कहाँ से देख सकते हैं वो हम ऑब्जर्व कर सकते हैं। क्या ये इस लेवल को भी ब्रेक कर सकता है वो हमें ऑब्जर्व करना होगा। तो इस लेवल को ब्रेक करे फिर बात अलग है, नहीं तो मैं कहूँगा अगर आपको कोई रिट्रेसमेंट यहाँ पर मिले या यहीं से ये ब्रेकआउट करे, कोई भी मिले, आप यहाँ पर इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं, अनलेस यूएसडी पूरी तरीके से वीक ना हो या फिर नीचे की तरफ मार्केट में मूवमेंट मिले। सिल्वर गाइज, ये आप देखें पिछले हफ्ते का फोरकास्ट अगेन यहाँ पर भी मैंने फिफ्टीन जुलाई के आसपास मैंने कहा था मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट करेगी, कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं है। ये आपका शार्प मूवमेंट हुआ था, करेक्शन करेगी, इसी एरिया में ही रहेगी, अनलेस ये इस एरिया को ब्रेक करे या ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे। तो कुछ ज़्यादा मूवमेंट नहीं मिली, सेम इसी एरिया में हम यहाँ पर कंसोलिडेट कर रहे हैं। अब आने वाले हफ्ते में सिल्वर में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो यहाँ पर ये आप देखिए करेक्शन जो हुआ है वो ऊपर की तरफ हुआ है, हम चैनल में यहाँ पर मूव कर रहे हैं। हमारी जो नीचे की रेसिस्टेंस है वो सिक्सटीन पॉइंट फाइव जीरो नाइन के आसपास है। तो अभी हमें देखना होगा मार्केट यहाँ पर इसी मोमेंट में यहाँ पर चलती है, क्या इस लेवल गोल्ड की तरह ही नाइनटीन वन नाइन फोर इस एरिया को ब्रेकआउट करे, कोई रिट्रेसमेंट मिले, फिर आप ट्वेंटी तक का टारगेट यहाँ पर देख सकते हैं। नहीं तो फिर यहाँ से मार्केट अगेन दोबारा से नीचे और इसी चैनल में हम यहाँ पर मूवमेंट देख सकते हैं, इसी एरिया को सपोर्ट करें। इस प्रीवियस सपोर्ट को ये ब्रेक करे तो जैसे मैंने बोला हम सिक्सटीन फाइव जीरो नाइन इस एरिया तक को ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो वेट कीजिए, ऑब्जर्व कीजिए क्या इसी चैनल के अंदर, तो टारगेट आपका पहला यहाँ पर इससे ऊपर मत रखिएगा, या with in a channel buy sell कर सकते हैं। ऊपर की तरफ ब्रेकआउट मिले बाय अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं।
ऑयल गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर मैंने आपको एक बहुत सॉलिड अपॉर्चुनिटी और सेटअप बताया था। हम यहाँ पर थे 15 जुलाई के आसपास, ये मार्केट में मूव हो चुका था। मैंने कहा था यहाँ पर कोई भी करेक्शन मिले आपको, यहाँ पर कोई भी रिट्रेसमेंट मिले बाय कीजिएगा। टारगेट कहाँ रखिएगा, इस चैनल में स्टॉप के एरिया में रखिएगा। तो यहाँ से देखिए थोड़ा सा ये दो कैंडल आपको रिट्रेसमेंट मिली, सॉलिड सपोर्ट के आसपास आपको बाई अपॉर्चुनिटी मिली और आपको बहुत अच्छा टारगेट यहाँ पर मिला होगा अगर आपने इसमें यहाँ पर बाई की अपॉर्चुनिटी दी। उसके बाद मैंने कहा था इसके बाद नीचे मार्केट इस लेवल को अगर ये ब्रेक नहीं करती है, ब्रेकआउट करे फिर बाई कंटिन्यू करेंगे, पर इसको ब्रेकआउट नहीं किया। उसके बाद डाउन मूवमेंट आपने मार्केट में नीचे की तरफ देखी। अब नेक्स्ट वीक में ऑयल में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस शार्प मूव ऊपर की तरफ, हम चैनल में यहाँ पर चल रहे हैं, नीचे की तरफ आ चुके हैं। अब यहाँ पर मार्केट, मार्केट यहाँ पर एक दो तीन बार आ चुकी है, इस सपोर्ट को यहाँ पर होल्ड कर रही है। तो अभी हम देखना होगा, ऑब्जर्व करेगा क्या इस लेवल 96.97 इस एरिया को ब्रेकआउट करती है। इस लेवल के आसपास अगेन टारगेट अगर आप यहाँ पर देखना चाहें ब्रेकआउट करें अगेन फिर रिटेस्ट करें, फिर हम यहाँ पर बाई की अपॉर्चुनिटी देखेंगे। तो ऑयल में अगर आप कंटिन्यूसली मिलता है फिर हम यहाँ पर, नहीं तो ये इस लेवल को ब्रेक करें फिर दोबारा से हम अपनी प्रीवियस सपोर्ट को यहाँ पर रिटेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर आप यहाँ पर बाई की अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। तो मेरे लिए जो ये एरिया है ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, यहाँ पर क्या ये मार्केट यहाँ पर रिएक्ट करती है विद इन इस रेंज। तो ये मैं एरिया अगर आपके लिए मार्क करना चाहूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 97.04 और 93.82 के आसपास। तो मार्केट इस रेंज में हम देखना होगा ब्रेकआउट ऊपर की तरफ मिले तो टारगेट इससे ऊपर मत रखिएगा, नीचे जाए यहाँ पर। उसके बाद देखते हैं क्या ये हमें रिट्रेसमेंट मिले, सपोर्ट को ब्रेक करे या रेजिस्टेंस को ब्रेक करे, तभी बाई ऊपर के लिए देखिएगा, नहीं तो फिर आप यहाँ से इसमें बाई देख सकते हैं। BitCOIN गाइस पिछले हफ्ते का फोरकास्ट यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ ही चल रही है। हम इसी चैनल में आप यहाँ पर देख सकते हैं और विद इन ए रेंज आप यहाँ पर इसमें बाई या सेल कर सकते हैं। तो ऊपर की तरफ कंटिन्यूसली करेक्शन चल रही है और इसके बाद आप ये देखिए मार्केट गई, इस लेवल को भी ब्रेक किया, उसके बाद फिर ये हायर हाई नहीं बना पा रही है और उसके बाद मार्केट में आप स्ट्रगल देख सकते हैं। तो आने वाले हफ्ते में हमें देखना होगा BitCOIN में क्या मूवमेंट हम देख सकते हैं। तो हम यहाँ पर एक चैनल में ऊपर की तरफ चल रहे हैं, ये ऊपर की तरफ हाई मूव बना, दूसरा इससे ऊपर नहीं जा पाया और यहाँ पर हम सपोर्ट को आ चुके हैं। हम देखना होगा क्या इस लेवल को होल्ड करता है नहीं, ब्रेकआउट करे फिर अगेन हम 2500 के आसपास यहाँ तक का टारगेट देखेंगे। अगेन यूएसडी के ऊपर न्यूज है तो नीचे की तरफ मूवमेंट आपको मिल सकती है और ये अगेन इसी एरिया में हम यहाँ पर देख सकते हैं। इस एरिया को ब्रेक करें कंटिन्यूसली अगर हम जाते हैं तो ऊपर की जो रेंज है हमारी 28,000 के आसपास हम यहाँ पर देख सकते हैं। तो देखना होगा क्या ये इसको भी अगेन इसी तरीके से ऊपर की तरफ जाती है या नहीं, चैनल में जाती है। चैनल को ब्रेकआउट करें, नीचे की तरफ मूवमेंट देखिएगा, 20,000 का एरिया आप टारगेट एम कर सकते हैं। अगला पेयर गाइस हमारा इथेरियम ईटीएच आप यहाँ पर देख सकते हैं 4 आवर के चार्ट में। अगेन यहाँ पर मैंने आपको बताया था हम कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ मार्केट में मूवमेंट देखिएगा, टारगेट आपका 172.8 के पास यहाँ पर मैंने बताया था और कंटिन्यूसली मार्केट उसी के ऊपर गई है। आपको रिट्रेसमेंट दी, काफ़ी बाई अपॉर्चुनिटी यहाँ पर आपको मिली होंगी और उसके बाद अगेन स्ट्रगल यहाँ पर मिल रही है, जैसे कि आप BitCOIN में भी देख सकते हैं। तो नेक्स्ट वीक में इथेरियम में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर 1 2 3 मूवमेंट यहाँ पर आ चुके हैं। हम यहाँ पर इसी रेंज में अब यहाँ पर स्ट्रगल करने हैं। तो अगर ये इस लेवल को ब्रेक करे 1500 के एरिया को, यहाँ पर आप देख सकते हैं फिफ्टीन हंड्रेड का एरिया, तो फिर हम अगेन साफ मूवमेंट अगेन ट्वेल्व हंड्रेड या वन जीरो फोर एट के आसपास यहाँ पर देख सकते हैं। नहीं तो अगर कंटिन्यूसली जाती भी है वन सेवन थ्री नाइन जो हमारा एरिया है वो ये एरिया है जो आपका रेसिस्टेंस एरिया हमें देखना होगा। फिर यहाँ पर ये स्ट्रगल करे, फिर नीचे की तरफ मूवमेंट मिले। तो बाकी पेयर्स जैसे कि BITCOIN में आप ऑब्जर्व करें उसी तरीके से मूवमेंट यहाँ पर आपको मिलेगी। अगला पेयर गाइज हमारा यूएस थर्टी, यहाँ पर आप देख सकते हैं हम थे फोर्टीन फिफ्टीन जुलाई के आसपास। अगेन यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि कोई रिट्रेसमेंट यहाँ पर आपको मिले, आप इसमें बाई की अपॉर्चुनिटी कर सकते हैं अनलेस ये यहीं पर आपका कंसोलिडेट करें। यहाँ से मार्केट ने बाई अपॉर्चुनिटी दी, टारगेट आपका पहला यहाँ पर होना चाहिए जो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैंने आपको बताया था। उसके बाद कोई रिट्रेसमेंट मिले दोबारा से आप इसमें बाई कर सकते हैं। तो कंटिन्यूसली मार्केट ऊपर की तरफ ही गई है, टारगेट वहाँ तक नहीं पहुंची है जो मैंने आपको बताए थे, पर कंटिन्यूसली मार्केट का फ्लो जो है वो अप ट्रेंड में था। अब नेक्स्ट वीक में यूएस थर्टी में हम क्या मूवमेंट देख सकते हैं, तो गाइज इस एरिया को यहाँ पर ये ब्रेक करके मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर गई है। ये डेंजर एरिया अब हम यहाँ पर दोबारा से आ चुके हैं। अब हमें यहाँ पर ऑब्जर्व करना होगा कि मार्केट यहाँ पर किस तरीके से बिहेव करती है। अब हमें देखना होगा क्या इस लेवल को ब्रेक करे। अगर यहाँ पर आप देखें एक दो तीन इस एरिया में यहाँ पर दिए thirty one seven four eight, इस एरिया को अगर ये होल्ड नहीं करती है तो फिर नीचे की तरफ मूवमेंट देखेंगे थर्टी वन टू हंड्रेड या इससे भी बिलो। तो ऑब्जर्व कीजिए क्या इस मार्केट इस एरिया को होल्ड करे। अगर बाई की अपॉर्चुनिटी मिले ऊपर की तरफ कंटिन्यूसली जाए फिर हम थर्टी थ्री टू हंड्रेड या विद इन चैनल आप यहाँ पर टारगेट देख सकते हैं थर्टी टू फोर हंड्रेड के आसपास। तो ये मेरे टारगेट होंगे ऊपर की तरफ पहला यहाँ पर, और कंटिन्यूसली ऊपर की तरफ जाती है थर्टी थ्री टू हंड्रेड तक का टारगेट देख सकते हैं। अगर ये इस लेवल को ब्रेक करती है फिर नीचे थर्टी वन टू हंड्रेड और कंटिन्यूसली नीचे डाउन, तो यहाँ तक के टारगेट आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं। अगला पेयर गाइज हमारा यूएस हंड्रेड, यहाँ पर आप देखें फिफ्टीन जुलाई के आसपास मैंने कहा था आपको मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर जा रही है, इसी रेंज में आप यहाँ पर देख सकते हैं। अगर इसको भी ब्रेक करें फिर कोई रिट्रेसमेंट मिले बाई अपॉर्चुनिटी देखिएगा। तो फिफ्टीन जुलाई मार्केट कंटिन्यूसली ऊपर गई, इस एरिया में गई, दोबारा से डाउन मूवमेंट, सॉलिड इसको ब्रेकआउट किया, रिट्रेसमेंट दी और अगेन ऊपर की तरफ। तो कहाँ पर सेम कंटिन्यूसली जैसा मैंने आपको बताया था उसी तरीके से मार्केट ने यहाँ पर बिहेव किया है। अब नेक्स्ट वीक में यूएस हंड्रेड में हम क्या देख सकते हैं, तो गाइस यहाँ पर एक सॉलिड मूवमेंट आपको मिली है। ये देखिए इस तरीके से मार्केट ऊपर गई है, स्ट्रगल कर रही, दो बार यहाँ पर आपको डबल टॉप दिया है और एक सॉलिड मूव नीचे की तरफ चैनल के डाउन में अब यहाँ पर हम आ चुके हैं। ये एरिया काफ़ी डेंजर एरिया है, ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड के आसपास जो आप यहाँ पर ऑब्जर्व कर सकते हैं, या अल्टीमेटली नेक्स्ट जो है वो थर्टीन थाउजेंड फोर हंड्रेड का है। तो अगर ये चैनल को इसको ब्रेक करती है, यहाँ पर अगर मैं मार्क करना चाहूँ one thousand two hundred two sixty one, इससे ऊपर है गाइस, आप बाई के लिए अपॉर्चुनिटी देख सकते हैं। यहाँ पर कोई भी आपको बाई अपॉर्चुनिटी मिले होल्ड करें मार्केट, आप यहाँ पर प्रीवियस हाई पहला आपका टारगेट होना चाहिए, या अल्टीमेटली ट्वेल्व थाउजेंड एट हंड्रेड अगर जाए तो हम यहाँ तक का देख सकते हैं। और अगर ये इस लेवल को यहाँ पर ब्रेक करे फिर आप अगेन दोबारा से इलेवन या प्रीवियस सपोर्ट तक का टारगेट यहाँ पर आप इसमें ऑब्जर्व कर सकते हैं। तो गाइज ये मेरे हफ्ते का फोरकास्ट जो गोल्ड, ऑयल, btc या फिर यूएस इंडेक्सेस के ऊपर था। तो ये सेकंड वीडियो था। पहले वीडियो में मैं फोरकास्ट फॉरेक्स पेयर पे कर चुका हूँ, आप उस वीडियो को देख सकते हैं। उसका लिंक भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, आप वहाँ से उसको देख सकते हैं और आप अपनी analysis कीजिए और उसके बेस पे ही फिर अपना कोई trade का डिसीजन लीजिए। अगर आपको इससे कुछ हेल्प मिलती है तो please like the video, share कीजिए, कमेंट कीजिए, ताकि मुझे भी इससे हेल्प मिलती रहे और मैं इस तरीके से वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ। ब्रोकर्स के लिए अगर आप जैसे पूछते रहते हैं तो मेरी वेबसाइट पर जा सकते हैं, forex broker सेक्शन में, वहाँ पर मैंने रिकमेंडेड ब्रोकर्स के नाम दिए हुए हैं, Exness, F X T M, Tickmill, और जो वीडियो है जहाँ पर कौन से मेनली broker मैं यूज़ करता हूँ, इस वीडियो को आप देख सकते हैं ताकि आपको पता चल सके मैंने वहाँ पर कंपेयर किया हुआ है कि किस भी broker में आप अकाउंट अपना खोल सकते हैं। तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए धन्यवाद। Take care and good bye.